नमस्कार। बच्चों, मैं आपकी हिंदी की अध्यापिका आज आपको रचना प्रसून का लेसन थर्टीन पढ़ाऊँगी, जिसका नाम है अविकारी शब्द। अविकारी शब्द किसे कहते हैं? इस बात को समझने के लिए हम कुछ वाक्यों को पढ़ेंगे। जैसे, बच्चा प्रतिदिन सैर करने जाता है तो इसमें बच्चा संज्ञा पुल्लिंग है, एक वचन है और जाता है वर्तमान काल है। बच्चे प्रतिदिन सैर करने जाते हैं, इसमें संज्ञा पुल्लिंग और बहुवचन है और वर्तमान काल है। मीता प्रतिदिन सैर करने जाती है, इसमें मीता संज्ञा है और स्त्रीलिंग है, एक वचन है और वर्तमान काल है। रमेश प्रतिदिन सैर करने जाता है, रमेश संज्ञा एक वचन है, संज्ञा पुल्लिंग है और एक वचन है, वर्तमान काल है। बच्चा प्रतिदिन सैर करने जाता है, इसमें संज्ञा पुल्लिंग है, एक वचन है और जाता था यानी कि भूतकाल है। बच्चा प्रतिदिन सैर करने जाएगा, इसमें बच्चा संज्ञा पुल्लिंग और एक वचन है और जाएगा शब्द से क्या पता चल रहा है? भविष्यकाल। तो इन उपयुक्त वाक्यों में जो मोटे छपे संज्ञा शब्द हैं, जैसे प्रतिदिन, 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 इनमें कोई भी बदलाव नहीं आया है और बाकी सब चीजें सेंटेंस के अकॉर्डिंग बदलती जा रही हैं। खाली क्या है, इन शब्दों में जो ये प्रतिदिन शब्द है इसमें कोई भी बदलाव नहीं आया। तो इस बात से हम क्या समझ रहे हैं कि जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन अथवा काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अविकारी शब्द या अव्यय कहते हैं। किसे कहते हैं? कि जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन अथवा काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अविकारी शब्द या अव्यय कहते हैं। अब ये अव्यय कितने प्रकार के होते हैं? अव्यय चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। अब ये जो चार प्रकार हैं, इन्हें हम विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। तो सबसे पहले है क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण को भी समझने के लिए इन वाक्यों को पढ़ेंगे। घोड़ा तेज दौड़ता है, बच्चे प्रतिदिन खेलते हैं, तुम यहाँ रहते हो, गीता बहुत बोलती है। तो जो ये वाक्य हैं, इनमें जो रंगीन शब्द हैं, जैसे तेज, प्रतिदिन, यहाँ, बहुत, ये जो रंगीन शब्द हैं वो क्रियाओं की विशेषता बता रहे हैं। जैसे घोड़ा कैसे दौड़ता है? तेज। बच्चे प्रतिदिन खेलते हैं, कैसे खेलते हैं? प्रतिदिन। तो ये जो शब्द हैं ये क्रियाओं की विशेषता बता रहे हैं। यहाँ पर जो क्रिया का समय यहाँ है, क्रिया का स्थान बहुत है, क्रिया की मात्रा संबंधी विशेषता बता रहा है। तो क्रिया विशेषण की परिभाषा क्या हुई कि जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। किसे कहते हैं? जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। अब क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? नंबर वन, कालवाचक क्रिया विशेषण। नंबर दो, स्थानवाचक क्रिया विशेषण। नंबर तीन, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। नंबर चार, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। अब इन जो चार क्रिया विशेषण हैं इन्हें भी हम विस्तार से पढ़ेंगे। पहला है कालवाचक क्रिया विशेषण। कालवाचक क्रिया विशेषण किसे कहते हैं?
ये शब्द क्रिया के होने का समय बताते हैं। कालवाचक क्रिया विशेषण किसे कहते हैं? कि ये शब्द क्रिया के होने का समय बताते हैं, जैसे अभी, कल, परसों, प्रतिदिन आदि। नंबर टू है स्थानवाचक क्रिया विशेषण। स्थानवाचक क्रिया विशेषण किसे कहते हैं? ये शब्द क्रिया के होने का स्थान बताते हैं, जैसे यहाँ, वहाँ, इधर, उधर, दूर, पास आदि। अब नंबर थ्री है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण किसे कहते हैं? ये शब्द ये शब्द की क्रिया की मात्रा बताते हैं, उसकी मापतोल बताते हैं, जैसे कम, ज़्यादा, थोड़ा, बहुत आदि। अब अगला है नंबर फोर, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। रीतिवाचक क्रिया विशेषण किसे कहते हैं? ये शब्द क्रिया के होने का ढंग बताते हैं, जैसे तेज, जल्दी, धीरे, ज़ोर से आदि। अब ये तो हो गए क्रिया विशेषण। अब नंबर दो क्या है? संबंध बोधक। संबंध बोधक समझने के लिए भी हम नीचे लिखे वाक्यों को पढ़ेंगे। पहला है, मेज के ऊपर पुस्तक रखी है, खेत के पास घर है, पिंजरे के अंदर चिड़िया है, अजय के साथ विजय सैर कर रहा है, माँ मंदिर के बाहर खड़ी है। तो इनमें क्या पता चल रहा है? जो ऊपर लिखे हुए वाक्य हैं उनमें के ऊपर, के पास, के अंदर, के साथ, के बाहर, ये जो शब्द हैं ये वाक्य की एक संख्या संज्ञा से दूसरी संज्ञा के साथ संबंध बता रहे हैं, तो ये शब्द संबंध बोधक कहलाते हैं। अब इसकी परिभाषा क्या हुई कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के साथ लगकर वाक्य के दूसरे शब्दों से उसका संबंध बताते हैं, वे संबंध बोधक कहलाते हैं। के समीप, के आगे, के पीछे, के बाद, के पहले, के बराबर आदि अन्य संबंध बोधक अव्यय हैं।
अब है आगे नंबर थ्री, समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक किसे कहते हैं? इसके लिए भी हमें इन वाक्यों को पढ़ना है। पहला है, रीता और कविता बातें कर रही हैं। बताओ, चाय गरम है या ठंडी? मोनू सुंदर है, किंतु जिद्दी है। पढ़ाई करो, तभी सफलता पाओगे। तो उपयुक्त वाक्यों में और या किंतु तभी शब्द दो शब्दों अथवा दो वाक्यांशों को जोड़ रहे हैं। तो ये क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक या योजक। योजक का अर्थ होता है जोड़ना। तो ये <clears throat> समुच्चय बोधक या योजक कहलाते हैं। अब समुच्चय बोधक की परिभाषा क्या हुई? वे शब्द जो दो शब्दों अथवा वाक्यों को जोड़ने का कार्य करते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक कहते हैं। इसके उदाहरण हैं तथा, और, या, ताकि, यदि, फिर, किंतु, परंतु, लेकिन, अन्यथा, अपितु, कि, इसलिए, क्योंकि ये सारे समुच्चय बोधक शब्द के उदाहरण हैं। अब नंबर फोर है विस्मय आदि बोधक। विस्मय आदि बोधक को समझने के लिए भी हमें इन वाक्यों को पढ़ना पड़ेगा। क्या तुम अभी तक विद्यालय नहीं गए? वाह, क्या शानदार गाड़ी है। अरे, मुझे धक्का क्यों दिया? काश मैं तुम्हारी मदद कर पाता। तो इन वाक्यों में जो ये क्या शब्द है, अरे, वाह, काश, ये किसी न किसी भाव को प्रकट कर रहे हैं। जैसे अरे से क्या पता चलता है? आश्चर्य। वहां से क्या पता चलता है? हर्ष। काश काश से क्या पता चलता है? दुख। तो ये किसी ना किसी भाव को प्रकट कर रहे हैं। तो विस्मय आदि बोधक अव्यय की परिभाषा क्या हुई? कि जो शब्द हर्ष, खुशी, शोक, दुख, घृणा, आश्चर्य, भय या डर आदि भावों को प्रकट करते हैं, वे विस्मय आदि बोधक कहलाते हैं। इसके दूसरे एग्जाम्पल हैं धन्य, शाबाश, आहा आहा, उफ, छी।
धिक, जीते रहो, धत आदि। ये विस्मय आदि बोधक अव्यय के एग्ज़ाम्पल हैं। तो बच्चों, हमने इस लेसन में क्या पढ़ा कि अव्यय शब्दों में लिंग, वचन, काल आदि के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता। अव्यय शब्द मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय आदि बोधक। क्रिया विशेषण शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं। संबंध बोधक शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम का संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से बताते हैं। समुच्चय बोधक शब्द दो शब्दों अथवा दो वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द हैं। विस्मय आदि बोधक शब्द मन के भावों जैसे हर्ष, घृणा, शोक आदि को प्रकट करने वाले शब्द हैं। तो लेसन को पढ़ने के बाद चलिए अब हम देखते हैं इस पाठ के प्रश्न उत्तर। सबसे पहले है मौखिक प्रश्न। इसमें पहला है अविकारी या अव्यय शब्द किन्हें कहते हैं? किन्हें कहते हैं? जिन शब्दों के रूप में लिंग, वचन अथवा काल के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अविकारी शब्द या अव्यय कहते हैं। इसमें ये वाला आंसर आएगा। अब दूसरा क्वेश्चन है, क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? क्रिया विशेषण चार प्रकार के होते हैं। समुच्चय बोधक शब्दों के चार उदाहरण बताइए। इसमें पहला आएगा, रीता और कविता बातें कर रही हैं। दूसरा, बताओ चाय गरम है या ठंडी। तीसरा, मोनू सुंदर है किंतु जिद्दी है। और चौथा, पढ़ाई करो तभी सफलता पाओगे। मौखिक प्रश्न उत्तर के बाद अब देखते हैं दूसरे प्रश्न। इसमें पहला है, अव्यय शब्द कितने प्रकार के होते हैं, उनके नाम लिखिए। तो अव्यय शब्द चार प्रकार के होते हैं। नंबर एक, क्रिया विशेषण। नंबर दो, संबंध बोधक। नंबर तीन, समुच्चय बोधक। और नंबर चार, विस्मय आदि बोधक। दूसरा क्वेश्चन है, संबंध बोधक शब्द किन्हें कहते हैं?
संबंध बोधक शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम का संबंध वाक्यों के अन्य शब्दों से बताते हैं। इसमें या तो ये वाला आंसर आ जाएगा या फिर ये वाला। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के साथ लगकर वाक्य के दूसरे शब्दों से, दूसरे शब्दों के साथ उनका संबंध बताते हैं, वे संबंध बोधक कहलाते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, दो शब्दों अथवा वाक्यों को जोड़ने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक शब्द या योजक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया विशेषण शब्दों को रेखांकित करिए। ये सेंटेंस दिए हुए हैं, इसमें क्रिया विशेषण शब्द को अंडरलाइन करना है। इसमें पहला है, वह दिल्ली से कल आ रहा है, तो इसमें कल। रवि तेजी से चलकर आया, तेजी से। बिट्टू अचानक रोने लगा, अचानक। अध्यापक अच्छा पढ़ाते हैं, अच्छा। तुम धीरे बोलो, धीरे। राजू बहुत हंसता है, तो इसमें बहुत। निम्नलिखित शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करिए। ये शब्द दिए हुए हैं, इनके हमें वाक्य बनाने हैं। इसमें पहला है अभी, इसमें वाक्य क्या बनाएंगे? मैं अभी बाजार जाऊंगा। दूसरा है पीछे, पेड़ के पीछे गाय खड़ी है। तीसरा है बाहर, माँ मंदिर के बाहर खड़ी है। जल्दी, रमेश रात को जल्दी सोता है। हमेशा, राम हमेशा सत्य बोलता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में दिए गए रिक्त स्थानों में उचित योजक शब्द भरिए। इसमें हमें योजक शब्द फिल करना है। इसमें पहला है अनिल अमित पक्के दोस्त हैं। तो अनिल और अमित, इन शब्दों को जोड़ने के लिए हमें क्या इस्तेमाल करना है? और। अनिल और अमित पक्के दोस्त हैं। मंजू पढ़ने में कमजोर है, लेकिन गृह कार्यों में बहुत होशियार है। इसमें आएगा लेकिन। मेरे घर मेहमान आ गए, इसलिए मैं तुमसे मिलने नहीं आ सका, इसलिए।
राम ने रावण को मारा क्योंकि वह दुष्ट प्रवृत्ति का था। खाना गरम और जायकेदार है। धीरे धीरे चलोगे तो गाड़ी छूट जाएगी। यदि तुम कल आते तो तुम्हारी पिताजी से मुलाकात हो जाती। गंगा और यमुना भारत की दो प्रमुख नदियाँ हैं। फिलिप्स के बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से संबंध बोधक शब्द छांटकर लिखिए। इसमें पहला है, पेड़ के नीचे गाय खड़ी है, के नीचे। दूसरा है, हमारे सामने से गाड़ी निकल रही थी, सामने से। मैं माताजी के पास जा रहा हूँ, के पास। मोजे जूतों के अंदर हैं, के अंदर। सुमन के अलावा कोई जवाब नहीं दे सका, के अलावा। नीता के साथ मैं नहीं जाऊँगी, के साथ। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में विस्मय आदि बोधक शब्द रेखांकित करके बताइए कि वे किस भाव को प्रकट कर रहे हैं। इसमें पहला वाक्य है, वह कितना सुंदर फूल है। इसमें विस्मय आदि बोधक शब्द क्या है? वह। और ये किसको प्रकट कर रहा है? कौन से भाव को बता रहा है? हर्ष। दूसरा है, अरे तुमने अभी तक खाना नहीं खाया। इसमें अरे शब्द है और ये आश्चर्य को बता रहा है। तीसरा है, छी, कितने गंदे नाखून हैं। इसमें क्या है? छी शब्द है और घृणा आ रही है, कितने गंदे नाखून हैं। तो ये घृणा के भाव को प्रकट कर रहा है। चौथा है, हा, बहुत दर्द हो रहा है। इसमें विस्मय आदि बोधक शब्द क्या है? आहा। और ये किस भाव को बता रहा है? कष्ट या दुख। पांचवा है, ओहो, आंधी आ गई। ये ओहो शब्द विस्मय आदि है और इससे कौन सा भाव बता रहा है ये? भय। अंत में है, शाबाश, तुमने बहुत अच्छे अंक प्राप्त किए हैं। इसमें शाबाश शब्द विस्मय आदि बोधक शब्द है और यह प्रसन्नता के भाव को बता रहा है।
अब अगला क्वेश्चन है, बहुविकल्पीय प्रश्न। इसमें सही उत्तर वाले विकल्प पर राइट का निशान लगाना है। पहला है, क्रिया विशेषण शब्द बताते हैं। किसे बताते हैं? ये ऑप्शंस दिए हुए हैं और इसका सही आंसर है क्रिया की विशेषता। दूसरा है, माँ पिताजी बहुत खुश थे, इसमें और। कितने गंदे कपड़े पहने हैं, छी। मीना धीरे धीरे पढ़ रही है, धीरे धीरे। हर्ष के भाव को प्रकट करने वाला शब्द है, वाह। बहुविकल्पीय प्रश्न के बाद अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। नीचे चित्र देखकर वाक्य बनाइए और उनमें प्रयुक्त संबंध बोधक शब्दों को रेखांकित करिए। ये पिक्चर दी हुई है, इन्हें हमें वाक्य में चेंज करना है, इनसे हमें वाक्य बनाने हैं और जो संबंध बोधक शब्द है उन्हें रेखांकित भी करना है। तो पहली पिक्चर है, घोड़ा, दूल्हा घोड़े के ऊपर बैठा है। इसमें दूल्हा घोड़े के ऊपर बैठा है, तो इसमें कौन सा शब्द है संबंध बोधक? के ऊपर। दूसरा है, तोता पिंजरे के अंदर है, तो इसमें कौन सा शब्द है? के अंदर। तीसरा है, मेज के ऊपर खाना रखा है, तो इसमें कौन सा आएगा? के ऊपर। बंदर पेड़ के ऊपर बैठा है, तो इसमें कौन सा शब्द है? के ऊपर। तो बच्चों, हमने ये पूरा लेसन भली भांति पढ़ा और समझा। आशा करती हूँ कि ये पूरा लेसन आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। अब यह वर्क आपको करना कैसे है वह भी समझिए। इस पार्ट के जो प्रश्न उत्तर हैं, मौखिक और दूसरे प्रश्न, वे आपको कॉपी में करने हैं, ये और ये। और बाकी ये जो फिलअप्स हैं, मैचिंग है या कोई भी दूसरे शब्द हैं, वाक्य प्रयोग हैं, ये सारे आपको बुक में ही करने हैं। ये पूरा वर्क आपको बुक में ही करना है। तो बच्चों, मैं अपने इस लेसन को यहीं पर विराम देती हूँ। धन्यवाद।